Hello everyone, welcome to Amita nursing classes. आज मैं आप लोग को Stethoscope और उसके parts के बारे में बताऊंगी कि Stethoscope क्या होता है और उसके क्या-क्या parts होते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे Stethoscope। अगर आप नर्सिंग के स्टूडेंट्स हो, जीएनएम या बीएससी नर्सिंग या एनएम के स्टूडेंट्स यानी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हो, तो एग्ज़ाम टाइम में क्या होता है, वाइवा में अधिकतर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं या क्लिनिकली ड्यूटी कर रहे हैं तब भी। तो सबसे पहले जानेंगे Stethoscope। Stethoscope क्या होता है, एक मेडिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसका यूज़ बॉडी में प्रोड्यूस साउंड को सुनने के लिए किया जाता है। स्पेशली हार्ट साउंड सुनना है या लंग्स का साउंड सुनना है तो क्या करते हैं, Stethoscope का यूज़ करते हैं। तो आइए इसके parts के बारे में जानेंगे कि जो Stethoscope यूज़ कर रहे हैं उसके क्या-क्या parts हैं। फर्स्ट इसमें ईयर पीस। ईयर पीस क्या होता है, यह एक्सटर्नल ईयर कैनाल जो होता है ईयर पीस को क्या करते हैं, फिट करते हैं। नेक्स्ट इसमें जो है सेकंड जो ईयर ट्यूब। ईयर ट्यूब क्या होता है, ये मेटल का बना होता है। नेक्स्ट इसमें जो है थर्ड जो है ट्यूबिंग। ट्यूबिंग क्या होता है, अपर पोर्शन होता है, फ्लेक्सिबल ट्यूबिंग होता है और इसकी जो लेंथ होती है टेन टू फिफ्टीन इंच क्या होता है, लॉन्ग होता है। इसमें जो फोर्थ है चेस्ट पीस। चेस्ट पीस क्या होता है, दो पार्ट में डिवाइड होता है, बेल एंड डायफ्राम। बेल और डायफ्राम क्या होता है, स्टेम से जुड़ा होता है और इसमें बेल का यूज़, बेल क्या होता है, ये कप शेप्ड होता है जिसका यूज़ अगर लो पिच्ड साउंड सुनना है तो क्या करते हैं, बेल का यूज़ करते हैं। और नेक्स्ट इसमें डायफ्राम। डायफ्राम क्या, क्या होता है, फ्लैट ड्रम लाइक पार्ट होता है और इसका यूज़ कब करते हैं, अगर हाई पिच्ड साउंड सु-, सुनना है तो क्या करते हैं, डायफ्राम का यूज़ करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.